हेलो स्टूडेंट्स, तो कंटिन्यू करते हैं अपने स्टडी को और एक्सरसाइज 21E में आज हम लोग करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 6। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6 क्या है। The length of a rectangle is 3 times its width and the length of its diagonal is 6 root ten centimetre. The perimeter of the rectangle is. देखिए क्या दिया है, कह रहा है कि जो लेंथ है rectangle का वो है 3 टाइम्स इट्स विथ, यानी उसके ब्रेथ का 3 टाइम्स है length, and the length of its diagonal, और diagonal का जो लेंथ है वो है 6 रूट टेन सेंटीमीटर, और हमें फाइंड करना है Perimeter, rectangle का Perimeter फाइंड करना है। तो देखिए भाई, सबसे पहले तो हम देखेंगे क्या गिवन है, तो आइए सॉल्व करते हैं। देखिए ये है आपका एक rectangle, तो लेंथ क्या है 3 टाइम्स है ब्रेथ का, ठीक है, जो विथ है उसका 3 टाइम्स है। तो अगर ब्रेथ जो है वो x है तो लेंथ कितना हो जाएगा उसका 3 टाइम्स 3x। अच्छा, diagonal दिया हुआ है, इसका diagonal का लेंथ है 6 रूट टेन, तो given that diagonal of rectangle, तो सबसे पहले राइट करेंगे given that diagonal of the rectangle, जो rectangle का diagonal है वो कितना है इज 6 रूट टेन सेंटीमीटर, ये है आपका diagonal. अब इसके बाद लेट कर लेंगे, ठीक है, let the breadth, breadth of the rectangle be x centimetre, breadth x centimetre हो गया, and the length be, length कितना हो जाएगा बी उसका 3 टाइम्स है 3x centimetre, breadth x हो गया, लेंथ 3x हो गया। अब आप ध्यान से देखिएगा तो diagonal दिया है, ठीक है, diagonal दिया है, diagonal की लेंथ है 6 रूट टेन और लेंथ और ब्रेथ दिया है। तो देखिए diagonal दिया है तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है, तो diagonal का फॉर्मूला होता है इस तरीके से, diagonal का स्क्वायर इक्वल टू लेंथ का स्क्वायर प्लस ब्रेथ का स्क्वायर, यही होता है। अब ध्यान से देखिएगा, यहाँ लिख दीजिए नाउ diagonal इक्वल टू ये होता है। अब diagonal हमारे पास कितना है 6 रूट टेन, इसका whole square centimetre square equal to length कितना है हमारे पास 3x, 3x का स्क्वायर प्लस ब्रेथ कितना है x, x का स्क्वायर, ठीक। अब ध्यान से देखिए 6 रूट टेन का मतलब क्या हो जाएगा, 6 रूट टेन ठीक है, into six root ten centimetre square equal to three x into three x plus x into x, यही होगा। क्लियर है। अब आगे देखिए, तो सिक्स इंटू सिक्स ये इस तरीके से हो जाएगा, six into six into root ten into root ten centimetre square equal to three three जा नाइन और x into x x square plus x into x x square, ठीक है। अब सिक्स सिक्स हो गया आपका थर्टी सिक्स इंटू, अब रूट में दो नंबर है तो एक बाहर आ जाएगा, इंटू टेन सेंटीमीटर स्क्वायर। अब इधर हो जाएगा equal to nine x square plus x square, x square यहाँ कुछ नहीं है तो वन है, तो nine plus one ten, ten x square, यहाँ कुछ नहीं है तो वन होता है, ठीक है, और दोनों सेम भी है, ये एक्स स्क्वायर है, ये एक्स स्क्वायर है, सेम सेम है, इसलिए nine x square plus x square कितना हो जाएगा टेन एक्स स्क्वायर। अब ये टेन एक्स स्क्वायर है, अब हमें क्या करना है, इस टेन को ट्रांसफ़र करना है, क्योंकि हमें एक्स का वैल्यू निकालना है, तो अब क्या करेंगे, टेन को ट्रांसफ़र करेंगे, ठीक है, इक्वल टू के इधर, तो ये हो जाएगा आपका thirty six into ten centimetre square. अब ये टेन यहाँ मल्टीप्लाई में इधर आएगा तो डिवाइड हो जाएगा, ठीक, अब इधर बचेगा एक्स स्क्वायर। अब देखिए टेन से टेन तो कैंसिल आउट हो गया, क्या बचा thirty six centimetre square equal to x square. Clear. अब एक्स स्क्वायर है लेकिन हमें तो चाहिए एक्स, एक्स स्क्वायर चाहिए नहीं, तो एक्स स्क्वायर है तो एक्स निकालने के लिए अब ये जो स्क्वायर है इसको करेंगे ट्रांसफ़र, इसको करेंगे ट्रांसफ़र। तो चलिए ट्रांसफ़र करते हैं। तो जैसे ही ट्रांसफ़र करेंगे थर्टी सिक्स किसमें आ जाएगा, रूट में, ये हो जाएगा अंडर रूट और सेंटीमीटर बाहर, और इधर बचेगा एक्स, टू चला गया नहीं स्क्वायर चला गया तो बचेगा एक्स। अब ये किसका है, तो आप देखेंगे रूट में six into six thirty six होता है, root six into six thirty six. तो अब इस सिक्स में से एक सिक्स बाहर हो जाएगा, दो में से एक बाहर आता है स्क्वायर रूट में, तो six centimetre equal to x, ये हुआ आपका एक्स का वैल्यू, ये आया एक्स का वैल्यू। लेकिन हमसे पूछा क्या था, हमसे पूछा था Perimeter. क्या पूछा है, Perimeter. तो ये हमारा अभी आया एक्स, अब हम निकालते हैं लेंथ ब्रेथ, तो लिखेंगे so Length, length equal to क्या था, 3x। 3x का मतलब क्या हो जाएगा, 3 इंटू एक्स का वैल्यू आ गया 6, तो ये हो गया आपका थ्री सिक्स जा एटीन सेंटीमीटर। ये हो गया आपका लेंथ। एंड ब्रेथ निकालते हैं, ब्रेथ इक्वल टू क्या था, एक्स। अब एक्स का वैल्यू क्या है हमारे पास, सिक्स, सिक्स सेंटीमीटर ब्रेथ हो गया। अब देखिए लेंथ है हमारे पास, ब्रेथ है हमारे पास, पूछा है Perimeter, तो Perimeter का फॉर्मूला क्या होता है, now perimeter, perimeter, perimeter equal to क्या होता है, 2 ब्रैकेट में लेंथ प्लस ब्रेथ और यूनिट, 2 ब्रैकेट में लेंथ प्लस ब्रेथ यूनिट, ये होता है। अब आप क्या करेंगे, पुट कर देंगे सबका वैल्यू। 2 की जगह 2 हो गया, लेंथ की जगह कितना हो गया 18, ब्रेथ की जगह क्या हो गया 6, और यूनिट क्या है सेंटीमीटर, सेंटीमीटर। अब 2 इंटू प्लस कर दीजिए 8 6 14 और ये 2 कितना हो गया भाई 24। तो 2 इंटू ट्वेंटी फोर कितना आ गया आपका 48 सेंटीमीटर। ये हो गया आपका Perimeter. बहुत सिंपल था, बहुत ध्यान से समझना। देखो diagonal दिया था और कह रहा है कि ब्रेथ एक्स, लेंथ उसका 3 टाइम्स थ्री एक्स, ठीक, diagonal दिया है, ब्रेथ को मान लेंगे x, length three x. Now diagonal का फॉर्मूला, ठीक है, diagonal square equal to length square plus breadth square, जो हम लोग अभी पढ़े हैं इसके पहले क्वेश्चन में, बस उसी को पुट करके सॉल्व करके x की वैल्यू निकालेंगे। अब एक बार x की वैल्यू आ गई, अब ये x की वैल्यू से हम लेंथ और ब्रेथ निकालेंगे, क्योंकि Perimeter के लिए तो हमें लेंथ ब्रेथ चाहिए, तो लेंथ ब्रेथ निकल गया। उसके बाद Perimeter का फॉर्मूला लिख के सॉल्व कर देंगे। ओके, तो बहुत ध्यान से अच्छे से समझिएगा और समझ में आया होगा तो लाइक कर दीजिएगा प्लीज़। Thank you.